आप ही इस देश को चलाते हो आप ही इस देश को आगे ली जाते हो और आपके खिलाफ साजिश हो रही है आपको ठगा जा रहा है और आपको गुलाम बनाने की कोशिश की जारी है हमें इस आकरमन को पहचानना पड़ेगा और पूरे देश को मिलकर इसके खिलाफ लड़ना प पूरी दुनिया में अमरीका में जापान में यॉरोप में चाइना में सब जगे आया अमरीका के बैंक गिर गए कंपनिया बंद हो गई एक के बाद एक कंपनी के लाइन लगई बंद हो गई यरप के बैंक गिरे मगए हिंदुस्तान को कुछ नहीं हो यूपिय के सरकार थी पधान मंतरी जी के पास गया और मैंने उनसे पूछा मनमौन सिंग जी बताईए पूरी दुन्या में आर्थिक नुकसान हुआ है हिंदुस्तान को कोई असर नहीं हो कारण क्या है मनमौन सिंग जी ने का राहूल अगर हिंदुस्तान की अर्थ्वेवस्ता को समझना चाहते हो तो ये समझना होगा कि हिंदुस्तान में दो अर्द्व्यवस्ता है पहली असंगाठित अर्द्व्यवस्ता और दूसरी संगाठित अर्द्व्यवस्ता संगाठित अर्द्व्यवस्ता में बड़ी कमपनिया नाम आप जानते हो असंगाठित अर्द्व्यवस्ता में किसान मजदूर छोटे दुकानदार मिडल साइज जिस दिन तक हिंदुस्तान का असंगठित सिस्टम मजबूत है, उस दिन तक हिंदुस्तान को कोई भी आर्थिक तुफान छोनी समते हैं, अब आज के दिन आते हैं? पिछले छे साल से, बीजेपी की सरकार ने असंगठित अर्थ्यवस्ता पर आक्रमन किया हैं, तीन बड़े उधारन तुम्हें आपको अभी दे देता हूं, नोट बंदी, गलक GST, और लोकडाउन, आप ये मत सोचिए, कि लोकडाउन के पीछे सोच नहीं थी, ये मत सोचिए कि गलती से, आखरी मिनिट पे लोकडाउन कर दिया गया है, इन तीनों का लक्ष, हमारी इनफॉर्मल सेक्टर को खतम करने का है, प्रदान मंत्री जी को अगर सरकार चलानी है, मीडिया की जरूरत है, मार्केटिंग की जरूरत है, मीडिया और मार्केटिंग, पंदरवीज लोग करते है, इनफॉर्मल सेक्टर में पैसा है, लाकों करोर रुपे, जिसको ये लोग छूनी सकते है, इसको ये लोग तोड़ना चाहते है, पैसा लेना चाहते है, इसका नतीज़ा आएगा, नतीज़ा ये होगा कि हिंदुस्तान रोजगार पैदा नहीं क दिता है, जिस दिन इनफॉर्मल सेक्टर खतम हो गया नच्ट हो गया, उस दिन हिंदुस्तान रोजगार पैदा नहीं कर पाएगा, आप ही इस देश को चलाते हो, आप ही इस देश को आगे ली जाते हो, और आपके खिलाफ साजिश हो रही है, आपको ठगा जा रहा है, और आपको गुलाम बना लेके कोशिश की जा रही है, हमें इस आकरमन को पहचानना पड़ेगा, और पूरे देश को मिलकर इसके खिलाफ लड़ना पड़ेगा,